अगर आपके पास भी प्रधानमंत्री Jan dhan khata है तो यह जानकारी आपके लिए है। देखिए, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप 2024 में जनधन खाते से कौन-कौन से फायदे प्राप्त कर सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको पूरे तेरह बड़े फायदे बताने वाले हैं जो कि जनधन खाते से आप आसानी से ले सकते हैं। इसमें आप लाखों रुपए में भी लाभ प्राप्त कर सकते हैं। जी हाँ, लाखों रुपए का भी फायदा आप जनधन खाते से ले सकते हैं। हालांकि सभी जनधन खाता धारकों को इन फायदों के बारे में नहीं पता है, इसलिए वह इन फायदों को प्राप्त नहीं कर पाते हैं। दोस्तों, इन तेरह बड़े फायदों में लाखों रुपए आप ले सकते हैं, हर महीने तीन हजार रुपये ले सकते हैं, हर महीने एक हजार रुपये ले सकते हैं। तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हैं। बस आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा, वीडियो को देखते रहेगा। अगर आपके पास jandhan khata है, भले ही वो कोई से भी अकाउंट में क्यों ना हो, पंजाब नेशनल बैंक में हो, एसबीआई बैंक में हो, यानी कि भारतीय स्टेट बैंक में हो, या फिर आईसीआईसीआई बैंक में हो, एचडीएफसी बैंक में, किसी भी बैंक में आपने jandhan khata खुलवा रखा है, आप वहीं से ही यह तेरह बड़े फायदे ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। बस आपसे हमारा यही निवेदन रहता है कि आप हमारे साथ कृपया अंत तक बने रहेगा, वीडियो को देखते रहेगा। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी करिएगा, ताकि और भी जो जनधन खाता धारक हैं वह इन फायदों के बारे में जान सके और वह लाभ प्राप्त कर सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, अगर आपने भी प्रधानमंत्री Jan dhan khata खुलवा रखा है तो 2024 में खाता धारकों को पूरे तेरह बड़े फायदे होने वाले हैं, जिसमें लाभार्थियों को एक हजार रुपये से लेकर तीन हजार रुपये तक हर महीने दिए जाएंगे। साथ ही साथ ढाई लाख रुपए तक भी जनधन खाता धारक ले सकते हैं, अपने जनधन खाते से प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, सबसे बड़ी बात तो ये है, सबसे बड़ी खबर तो ये है या खुशी की बात तो ये है कि इसमें महिला और पुरुष दोनों ही यह तेरह बड़े फायदे लेने के पात्र हैं। अगर लाभार्थी के बैंक अकाउंट में एक भी रुपया नहीं है तब भी वह अपने अकाउंट में दोस्तों दो हजार रुपये से लेकर दस हजार रुपये तक राशि को निकाल सकते हैं, भले आपके बैंक अकाउंट में एक भी रुपया ना हो। तो यहाँ पर एक एक फायदा करके हम आपको बताएंगे, इनके एक एक फायदा आपको बताने वाले हैं कि कौन कौन सा फायदा जनधन खाता धारकों को मिलने वाला है। बस आपसे हमारा यही निवेदन है कि आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा, लास्ट तक वीडियो देखिएगा, स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा। और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों, यहाँ पर हम आपको एक एक लाभ बताते हैं। तो दोस्तों, इन नियमों, इन लाभों को लेने के लिए जो हम आपको फायदे बताने वाले हैं, तेरह बड़े फायदे, इनमें कुछ नियम भी निर्धारित किए गए हैं जिनका पालन करना जनधन खाता धारकों के लिए बहुत ही जरूरी है, तभी वह इन तेरह बड़े फायदों को प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए एक एक फायदा हम आपको बताते हैं। देखिए, फायदा नंबर एक, Jan dhan khata फ्री में खोला जाता है और इसमें कोई मिनिमम बैलेंस नहीं रखना पड़ता है। अगर आप किसी दूसरे बैंक में जाएंगे, आप jandhan khata नहीं खुलवाते हैं, आप, आप सेविंग अकाउंट ओपन कराते हैं तो उसमें आपको सबसे पहले एक हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक आप इसमें देंगे। H D F C bank इसमें पाँच हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक आपको देना पड़ेगा। साथ ही साथ उसमें लिमिट भी निर्धारित की जाती है कि इसमें कम से कम आपको एक हज़ार रुपये रखने पड़ेंगे या फिर दो हज़ार रुपये रखने पड़ेंगे। अगर आप इतना पैसा नहीं रखते हैं तो आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी। लेकिन जनधन खाते में ऐसा नहीं है, आपका फ्री में खोला जाता है और उसमें चाहे आपका जीरो बैलेंस में तब भी आपके अकाउंट से एक भी रुपया की पेनल्टी नहीं लगेगी। साथ ही फायदा नंबर दो, अगर आपका jandhan khata छः महीने पुराना हो चुका है तो आप छः महीने बाद ओवरड्राफ्ट की सुविधा ले सकते हैं। ओवरड्राफ्ट की सुविधा जो है दस हज़ार रुपये तक निर्धारित की हुई है, इनकी इसकी जो लिमिट है दस हज़ार रुपये तक रखी गई है। हालांकि इसमें दोस्तों आपको क्या करना है कि दो हज़ार रुपये का जो दो हज़ार रुपये की जो यहाँ पर ओवरड्राफ्ट है वह ज़्यादा आपको शर्त, बिना शर्त के ही वह आपको मिल जाते हैं। यानी कि अगर आपके अकाउंट में एक भी रुपया नहीं है तो आप दो हज़ार रुपये आसानी से निकाल सकते हैं। अगर आपके पास एक भी रुपया नहीं है तो आप दस हज़ार रुपये तक भी निकाल सकते हैं। यानी कि दो हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक आप अपने अकाउंट में बिना पैसे के ही निकाल सकते हैं। हालांकि वह पैसे आपको वापस चुकाने होंगे, उसमें आपको कुछ ब्याज देना होगा, बहुत ही मिनिमम ब्याज आपको देना होगा और फिर आपको दोस्तों जो भी आपकी ज़रूरत है उस ज़रूरत को आप पूरा कर सकते हैं। वहीं फ़ायदा नंबर चार, देखिए jandhan khata खोलने वाले को रुपे डेबिट कार्ड दिया जाता है। यह रुपे डेबिट कार्ड बिल्कुल फ्री में मिलता है, आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता है। अगर आप अलग से सेविंग अकाउंट में डेबिट कार्ड बनवाते हैं तो उसमें आपको वहां पर चार्ज देना पड़ेगा, आपके पैसे अकाउंट से कटेंगे। लेकिन दोस्तों जनधन खाते में आपको यह बिल्कुल फ्री में मिलता है, जिससे वह खाते से पैसे निकाल सकते हैं और साथ ही साथ दोस्तों शॉपिंग भी कर सकते हैं, खरीदारी भी आप उससे कर सकते हैं। वहीं फायदा नंबर पाँच, फायदा नंबर पाँच में दोस्तों देखिए 28 अगस्त 2018 के बाद खोले गए खातों के लिए रुपए, रुपे कार्ड जो है वह बिल्कुल मुफ्त आकस्मिक बीमा कवर है। इसमें बिल्कुल आपको मुफ्त मिलेगा। अगर 28 अगस्त 2018 के बाद आपका जो खाता है वह खुला हुआ है तो उसमें बिल्कुल आपको रुपे कार्ड मिलेगा। रुपे कार्ड पर बिल्कुल मुफ्त आकस्मिक बीमा मिलेगा जो कि मृत्यु के बाद परिवार वालों को दिए जाते हैं। अब फायदा नंबर छः, देखिए दो लाख रुपए तक एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर भी मिलता है। साथ ही फायदा नंबर सात, तीस हजार रुपये तक का लाइफ कवर जो लाभार्थी की मृत्यु पर योग्यता शर्तें पूरे होने पर मिलता है।
फायदा नंबर आठ, देखिए देश भर में पैसे के ट्रांसफर की सुविधा दी जाती है। अगर आपके पास jandhan khata है और आप देश में कहीं भी पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं, भारत देश के किसी भी कोने में आप पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं, तो आप अपने जनधन खाते से पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। हालांकि आपको जैसे पंजाब नेशनल बैंक का सेविंग अकाउंट है, भारतीय स्टेट बैंक का सेविंग अकाउंट है, एचडीएफसी बैंक का सेविंग अकाउंट है, तो उसमें आपको कुछ लिमिट देखने को मिल सकती है। लेकिन jandhan khata अगर आपके पास है तो देश के किसी भी कोने में आप अपने पैसे को आसानी से ट्रांसफर कर सकते हैं, उसमें आपका कोई भी अलग से कोई चार्ज नहीं लगेगा। वहीं फायदा नंबर नौ, देखिए दोस्तों सरकारी योजनाओं के फायदे जो है सीधा जनधन खाते में दिए जाते हैं। अगर आप किसी भी योजना का लाभ ले रहे हैं, देखिए अगर आप किसी भी योजना का लाभ लेंगे तो आपको बैंक खाता तो जरूर चाहिए होगा। अगर आपके पास jandhan khata है और आप किसी योजना में जनधन खाते को लिंक कराते हैं तो उसमें दोस्तों सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि बहुत ही जल्द आपके जनधन खाते में योजना का पैसा आ जाएगा और ज़्यादा छानबीन भी नहीं की जाएगी। अगर आप किसी दूसरे बैंक का अकाउंट देते हैं, जैसे कि saving account, bank, saving bank account देते हैं, तो उसमें आपको इंतजार करना पड़ सकता है और कुछ छानबीन भी आपकी हो सकती है, उसके बाद ही आपके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर किया जाएगा। साथ ही फायदा नंबर दस, देखिए दोस्तों फायदा नंबर दस में क्या है, देखिए खाते में जमा राशि पर ब्याज भी मिलेगा। ठीक है, जो भी आपके बैंक खाते में पैसे पड़े हुए होंगे उसमें आपको सरकार जो है उसका ब्याज भी आपको देगी। वहीं फायदा नंबर ग्यारह, देखिए खाते के साथ फ्री मोबाइल बैंकिंग की सुविधा भी दी जाती है। जी हाँ, अगर आपके पास jandhan khata है तो उसमें बिल्कुल मुफ्त में आपको मोबाइल बैंकिंग की सुविधा मिलेगी। अगर आप किसी दूसरे सेविंग अकाउंट में मोबाइल बैंकिंग की सुविधा लेते हैं तो आपको दोस्तों उसमें चार्ज देना पड़ेगा और हर महीने आपको चार्ज देना पड़ेगा। यानी कि अगर आप पंजाब नेशनल बैंक या फिर भारतीय स्टेट बैंक या फिर एचडीएफसी बैंक या फिर आईसीआईसीआई बैंक, अगर किसी भी अदर बैंक में आपका खाता है, सेविंग अकाउंट है और उसमें आप मोबाइल बैंकिंग की सुविधा को लेते हैं तो उसमें आपको अलग से चार्ज देना पड़ेगा। लेकिन जनधन खा-, jandhan khate में आपको कोई भी बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग की अगर आप सुविधा ले रहे हैं तो कोई भी चार्ज आपको नहीं देना पड़ेगा। तो फायदा नंबर बारह, देखिए दोस्तों जनधन खाते के जरिए बीमा, पेंशन प्रोडक्ट्स खरीदना आसान है। अगर आप बीमा कराते हैं तो आप जनधन खाते के जरिए बहुत ही आसान तरीके से आप अपना बीमा करा सकते हैं, या फिर आप कोई पेंशन का प्लान कर रहे हैं कि आपको पेंशन मिले तो दोस्तों इसमें आप तीन हज़ार रुपये पेंशन ले सकते हैं। आपको इसमें हर महीने यानी कि जो सरकार की तरफ से पेंशन योजना चलाई गई है उसमें आपको सबसे पहले इन्वेस्टमेंट करना होगा, कुछ पैसे हर महीने जमा करने होंगे, उसके बाद ही आपको पेंशन मिलेगी। लेकिन दोस्तों सरकार की तरफ से जो है गारंटी के साथ पेंशन दी जाती है।
अब दोस्तों नेक्स्ट फायदा और लास्ट फायदा वह आपका यहाँ पर आप जान सकते हैं। देखिए, जनधन खाता है तो प्रधानमंत्री किसान और श्रमिक योगी मानधन योजना जैसी जैसी योजनाएं जो है वह उसका भी आप इसमें खाता खुलवा सकते हैं, पेंशन आप इसमें ले सकते हैं। सरकार की तरफ से जो भी योजनाएं चलाई गई हैं आप आसानी से जनधन खाते में प्राप्त कर सकते हैं, आप उनका लाभ ले सकते हैं। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी और तेरह बड़े फायदे जो आप जनधन खाते से ले सकते हैं। दोस्तों आपसे हम निवेदन करते हैं कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा ताकि और भी जो जनधन खाता धारक हैं इसके बारे में जान सकें और वह फायदा ले सकें। अगर आप जानना चाहेंगे कि कौन सा फायदा कैसे लिया जा सकता है तो उसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में अगर कमेंट करना होगा, उसके बारे में भी आपको जानकारी दे दी जाएगी कि आपको कौन सा फायदा किस प्रकार से मिलेगा, आपको क्या करना होगा, कहाँ पर जाना होगा, कौन से दस्तावेज चाहिए होंगे, तमाम जानकारी आपको दी जाएगी। बस आपको क्या करना है, उस फायदा का नाम आपको लिखना है और दोस्तों आप किस राज्य से हैं या फिर किस जिले से हैं, आप हमें उसके बारे में भी कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करेगा। साथ ही साथ दोस्तों, जिन लोगों ने प्रधानमंत्री जनधन खाता नहीं खुलवाया हुआ है वह किसी भी बैंक में जाकर अपने खाते को खुलवा सकते हैं। बस खाता धारकों के पास आधार कार्ड होना चाहिए और दोस्तों उसमें आपका जो है आधार कार्ड में कोई गलती नहीं होनी चाहिए, आधार कार्ड में आपका पर्सनल मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तभी आप अपना जनधन खाता खुलवा सकते हैं, चाहे वह कोई से भी बैंक में आप जनधन खाता खुलवाएं। आपको आधार कार्ड चाहिए होगा और आपके आधार कार्ड में कोई भी प्रकार की कोई गलती नहीं होनी चाहिए। तो अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं अपने स्टूडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। धन्यवाद।